Hello children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम 5th class के सब्जेक्ट English का lesson 1st opening day में आने वाले कुछ एमसीक्यूज को सॉल्व करना सीखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक और बात बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो देखिए, आज हम शुरुआत करते हैं यहाँ क्वेश्चन फर्स्ट से। When was the poet going to school? Poet यानी कि कवि, कवि स्कूल कब जा रहा था, कब जाता था वो? इन the morning, morning में जाता था, इन the नून, दोपहर में, इन the afternoon, दोपहर के बाद, या डी ऑप्शन है not clear in the poem, या पोएम में क्लियर नहीं है। तो पोएम में क्लियर तो है, ये तो यहाँ पर रॉन्ग, बिल्कुल रॉन्ग है ये डी वाला। तो स्कूल पोइट जो है वो कब जाता था? इन the morning जाता था, यानी कि सुबह। तो हमारा यहाँ पर जो ऑप्शन है वो क्या होगा बताओ? हम्म, ऑप्शन आएगा A, in the morning. Second question is, how was the poet going to school? Poet school कैसे जा रहा था, किस तरह से जाता था? हैप्पीली जाता था, सैडली जाता था, एज यूजुअल जाता था, या एंग्रीली जाता था? तो बच्चों, पोइट जो है वो खुशी से स्कूल जाता था, यानी हमारा ऑप्शन यहाँ पर आएगा ए ऑप्शन, और ए ऑप्शन क्या है? Happily. Third question is, which day is described in the poem opening day? कि Opening Day पोएम में कौन से दिन को डिस्क्राइब किया गया है, कौन से दिन के बारे में यहाँ पर वर्णन किया गया है? ऑप्शन है, फर्स्ट है हमारा ऑप्शन कि the first day of session, session का फर्स्ट डे है, या the first day after holiday, holiday के बाद का फर्स्ट डे है, या the first day of the poet in the school, school में पोइट का फर्स्ट डे है। फर्स्ट डे का मतलब होता है बच्चों पहला दिन। या फिर D option the first day of new school, नए स्कूल का फर्स्ट डे है। तो यहाँ पर कौन से डे का फर्स्ट डे तो है, लेकिन कौन सा? तो हमारा ऑप्शन यहाँ पर आएगा बच्चों B option, the first day of आफ्टर हॉलीडे, यानी कि the first day after holiday. Holiday के बाद का जो पहला दिन है उसका को यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है। Fourth question is here, what makes the poet glad on the opening day? Opening day पर पोइट को क्या चीज़ है जो उसको खुश, खुशी देती है, जो उसको खुश कर देती है, क्या चीज़ है ऐसी? ए ऑप्शन दे रखा है कि न्यू थिंग्स, नई चीज़ें, न्यू बाइसिकल्स, नई साइकिल मिली है उसको, न्यू रूट, या नथिंग मेक हिम ग्लैड, या किसी ने भी उसे खुशी नहीं दी। तो ऑप्शन क्या होगा पता है? ऑप्शन यहाँ पर होगा बच्चों हमारा ए, यानी कि न्यू थिंग्स। पोइट को जो है वो स्कूल जाने के लिए नई नई चीज़ें मिली है, जैसे कि न्यू यूनिफॉर्म मिली है उसको, न्यू शूज़ मिले हैं, new bag, new books, new teacher, ठीक है, ये सब चीज़ें जो है उसको नई नई मिली है और इससे वो काफ़ी खुश हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the opposite word of glad? Glad शब्द का ऑपोजिट क्या है? ऑपोजिट होता है बच्चों विपरीत, उल्टा शब्द क्या है पता है? ग्लैड, ग्लैड मीन्स होता है प्रसन्न होना, खुश होना। तो ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पर सोरो, गुड, सैड और हैप्पी, चार ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पर। तो इनमें से ग्लैड यानी कि प्रसन्न होना, सोरो, सोरो मीन्स तो होता है दुख, गुड मीन्स होता है अच्छा, सैड मीन्स होता है उदास और हैप्पी मीन्स होता है खुश। तो ग्लैड और इसका जो ऑपोजिट है वो आएगा सैड। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन क्या है बताओ? ऑप्शन आएगा बी। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the meaning of mine? Mine का मीनिंग क्या है? Mine belonging to the poet, poet से बिलोंग करता है ये, ये बिलोंगिंग टू रीडर, रीडर से बिलोंग करता है, या बिलोंगिंग टू स्कूल, या बिलोंगिंग टू डे, या फिर डे से बिलोंग करता है। तो बताओ बच्चों, हम्म, मीनिंग ऑफ माइन का क्या मतलब है यहाँ पर पता चला? हम्म, ऑप्शन कौन सा आएगा? ए ऑप्शन यहाँ पर आएगा, बिलोंगिंग टू the poet. ये जो है पोइट से बिलोंग करता है। What is new for poet? Poet के लिए नया क्या है?
New shoes, new books, new bag, all of these, यानी कि नए जूते हैं, नई बुक्स हैं, नया बैग, ऑल ऑफ these यानी कि ये सब चीज़ें। तो ऑप्शन बच्चों हमारा यहाँ पर आएगा D option, all of these, यानी कि पोइट के पास नए जूते भी हैं, नए बुक्स मिली हैं उसको, नया बैग मिला है, तो उसके पास एवरीथिंग is new. तो यहाँ पर जो है ऑल ऑफ these option हमारा आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is good in olds, कि ओल्ड्स में पुरानी चीज़ों में अच्छे क्या हैं। ऑप्शन दे रखे हैं फ्रेंड्स, थिंग्स, फूड्स या चेयर्स। तो बच्चों यहाँ पर जो है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए वाला ऑप्शन जो है यानी कि फ्रेंड्स, ये जो है गुड इन ओल्ड्स, यानी कि फ्रेंड्स जो है मित्र दोस्त वो अच्छे हैं। जो इतनी भी पुरानी चीज़ें हैं उनमें सिर्फ पुराने दोस्त ही हैं जो अच्छे हैं, और सभी चीज़ें उसको नई चीज़ें मिली हैं लेकिन उसके दोस्त जो हैं पुराने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what do you mean by over. Over का मीनिंग क्या है? तो ओवर का मतलब होता है बच्चों ख़त्म हो जाना। अब ऑप्शन देखिए यहाँ पर दे रखा है स्टार्टेड शुरू होना, फिनिश्ड ख़त्म होना, बैंड बैंड होना, और इस तरह से है ड्रेन्ड। तो यहाँ पर जो है ओवर का मीनिंग फिनिश्ड यानी कि बी ऑप्शन आएगा। बी का मतलब है फिनिश्ड यानी कि ख़त्म होना। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि what is opposite word of glad. Glad का ऑपोजिट वर्ड क्या है? यानी ये पीछे भी आया है यही वाला क्वेश्चन बच्चों, यानी विपरीत पूछा है ग्लैड का, हैप्पी, सैड, जील या नन। तो ग्लैड का जो ऑपोजिट है ये है सैड। यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा हमारा? ऑप्शन होगा C. Next question is make these sentence in negative form. You are my friend. ये कहता है कि यहाँ पर जो सेंटेंस दे रखे हैं नीचे ये दे रखा है you are my friend sentence, उसको नेगेटिव फॉर्म में बनाओ यानी कि नहीं वाला बनाओ। तो बच्चों नहीं वाला सेंटेंस बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है पता है? जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है जैसे आर, उसके तुरंत बाद हम नोट लगा देंगे और ये नेगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। तो नेगेटिव सेंटेंस कब बनता है? नेगेटिव सेंटेंस बनता है जब हम हमारी जो हेल्पिंग वर्ब है या जो वर्ब है उसके बाद हम नोट लगा देते हैं। तो यहाँ हेल्पिंग वर्ब है आर, तो आर के बाद नोट लग जाएगा और ये सेंटेंस बन जाएगा you are my friend, है ना। तो फिर आर के बाद नोट लगा देंगे और क्या, क्या कहेंगे हम इसको, you are not my friend, यानी कि you are my friend का मतलब है कि तुम मेरे दोस्त हो और you are not my friend कि तुम मेरे दोस्त नहीं हो। तो अब इसमें ऑप्शन ढूंढो कौन सा ऑप्शन आएगा। देखो ए ऑप्शन दे रखा है you are my not friend, तो ये तो गलत है। हेल्पिंग वर्ब के बाद जो है वो नोट आना चाहिए, है ना। अच्छा आगे दे रखा है B option you are not my friend, ये बिल्कुल सही लग रहा है। आगे देखो you are my friend not, ये भी गलत है, नोट लास्ट में लगा रखा है। और you not are my friend, यहाँ पर देखो यू के तुरंत बाद नोट लगा रखा है, तो ये भी गलत है। तो फिर सही कौन सा होगा? सही ऑप्शन होगा हमारा बी ऑप्शन। और बी ऑप्शन क्या है? You are not my friend. अब इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है she writes a letter all in negative form. She writes a letter, वह एक पत्र लिखती है। ये कहता है इसको भी जो है वो नेगेटिव फॉर्म में बनाओ, नकारात्मक यानी कि नहीं वाला सेंटेंस इसको जो है बच्चों बनाना है। तो बनाओ, कैसे बनेगा ये? हम्म, अब यहाँ पर देखो कि हम यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस ये वाला यूज़ कर रखा है, यानी कि ये टेंस कौन सा है पता है? हम्म, प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस है बच्चों ये। और यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाया गया है। और ऐसे में हमें अगर नोट नेगेटिव सेंटेंस बनाना होता है, यानी नोट वाला बनाना होता है, तो उसके साथ हमें डू और डज का प्रयोग किया जाता है, यानी do not does not. तो राइट्स है इसलिए डज नॉट का प्रयोग करेंगे हम। ये सेंटेंस बनेगा she does not write a letter. तो अब ढूंढो कौन सा ऑप्शन है इसमें। सी, यहाँ देखो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, सी not does लिख रखा है, ये भी नहीं है। और ये वाला देखो लास्ट वाला डी वाला, she does not write a letter. तो हमारा ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन आएगा डी। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और नेक्स्ट चैप्टर और उसमें आने वाले कुछ एमसीक्यूज़ लेकर आऊँगी। तो बच्चों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।